Hello student, welcome back. अपना ऑलरेडी 11th का सेकंड चैप्टर चल रहा था, जो चैप्टर्स का नाम था ट्रेड। उसके लिए उसके अंदर मैंने ऑलरेडी फर्स्ट पार्ट पढ़ा दिया है, डिस्क्रिप्शन के अंदर फर्स्ट पार्ट दे दिया है। जिन्होंने अभी भी नहीं देखा मेरा फर्स्ट पार्ट, रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, पहले मेरा क्या देखिए, फर्स्ट पार्ट देखिए। ये है अपना सेकंड पार्ट जो अपन कंटिन्यू करेंगे, जो है Types of Retailers. इसके अंदर देखेंगे भाई क्या क्या टाइप के रिटेलर्स होते हैं, और उसके बाद नेक्स्ट वाला पार्ट होगा जो इंटरनेशनल ट्रेड होगा अपना, और वो इंटरनेशनल ट्रेड के अंदर अपन पढ़ेंगे भाई क्या प्रोसीजर है इंपोर्ट की, क्या प्रोसीजर है एक्सपोर्ट की एंड ऑल। ठीक है, चलो चालू करते हैं फटाफट Types of Retailers. देखो इन लोग ने डायग्राम में मैं तुम लोग दिखा देता हूँ क्या क्या पढ़ने वाले हैं अपन ये वाले पार्ट्स के अंदर। Itinerant Retailers पढ़ेंगे, फिक्स शॉप रिटेलर्स पढ़ेंगे। फिक्स शॉप के अंदर दो पार्ट्स इन लोग ने डिवाइड किया है, स्मॉल स्केल Fixed Retailer है और लार्ज स्केल Fixed Retailer है। ठीक है, चलो शुरू करते हैं अभी इसके अंदर। Itinerant retailer. Itinerant retailer are those retailer who are who do not have a fixed place or fixed shop for their business. Exam में ध्यान रखना बच्चे लोग, वन मार्क के लिए ऑब्जेक्टिव आता है कि भाई dash retailer are those retailer who do not have a fixed place or fixed shop for their business, it's called itinerant retailer. उसके अंदर अपन देखते हैं क्या क्या है। पहला तो है हॉकर है। Hawker are one of the oldest types of retailer. They moves from one place to another place carrying goods in a hand cart, moving from the city or place anywhere where they can sell easily. They require a limited capital. They move on a street by shouting or loudly, loudly or announcing the name and price of the goods. They deal in se-, uh, seasonable village, uh, vegetables, fruits, some other items like a household cheapest article, bangle, clips, etc. देखो नाम में लिख रहा है होकर, अपन देखते हैं कि अपन वो, अ, टोपली लेके अपने गली में जाके निकलता है और लाउडली बोलता है कि भाई ये प्र-, ये गुड्स है इतने भाव का है, 50 का दो, तीस, तीस का एक। नथिंग बट वो क्या है, होकर है। नथिंग बट वो पर्सन को क्या बोलेंगे, होकर्स बोलेंगे। Nothing but they are the retailer only, but उनको एक प्लेस से दूसरी प्लेस पे क्या करना है, चलना है अपने सर पे टोपी लेके या तो फिर गुड्स लेके। नेक्स्ट है peddler. Peddler are the oldest form of retailer. ये भी एक पार्ट रिटेलर का ही है। Peddler are those who carry a goods on their head in a basket or container. They deal in a low quantity of goods of day to day use on a cash basis, such a vegetable, fruit, fish, soaps and etcetera. तो नथिंग बट ये होकर का एक पार्ट है, नथिंग बट उसको पेडलर बोलते हैं। जो टोपली लेके वेजिटेबल्स वाले, सब्जी मंडी वाले जाते रहते हैं अपने गली में से, उसको बोलेंगे पेडलर। नेक्स्ट है स्ट्रीट ट्रेडर्स। नथिंग बट रास्ते पे जो बैठे रहते हैं, सब्जी मंडी पे अपन देखते हैं रास्ते पे जो बैठे रहते हैं उसको बोलेंगे स्ट्रीट ट्रेडर।
These retailer do their business on the footpath of busy street of cities and towns. They prefer a crowded place like a marketplace, bus stop, railway station, school, college, etc. They set up a temporary stall on the roadside. They sell the item like a handbag, ready-made garment, toys, electricity goods, etc. Their price of the goods are reasonable. They do not change their place of business frequently. अपन देखते हैं कि भाई अपन मार्केट शॉप भी बोलते हैं या तो फिर अपन बोलते हैं रेलवे स्टेशन पे के आजू बाजू में जो शॉप लगती है, बस स्टॉप के आजू बाजू या तो फिर कोई कॉलेज के आजू बाजू, nothing but they are the street, क्या बोलेगा उसको, स्ट्रीट ट्रेडर्स भी बोलते हैं अपन। नेक्स्ट है अपना फोर्थ है cheap jacks. Cheap jacks have a independent shop having a temporary setup. They keep the changing place of their business depending upon the responses they get from the customer. Cheap jacks have a fixed shop for a particular period. They deal in a variety of goods like a, uh, cutlery, uh, cutlery, crockery, socks, shampoo, etc. The quality of goods is inferior. मतलब यहाँ पे मैं क्या बोलना चाहता है कि भाई ये बंदा एक टाइम तक ही फिक्स शॉप होगा। अगर उसको लग रहा है कि यहाँ पे कस्टमर आ रहे हैं तब तक कि वो फिक्स शॉप रखेगा। अगर उसको लग रहा है कि यहाँ पे कस्टमर नहीं आ रहे तो अपनी प्लेस क्या कर देगा, चेंज कर देगा ऑन द स्पॉट. जो भी क्वालिटी ऑफ गुड्स ये बेचेगा वो इतना क्वालिटी नहीं रहेगा, ये इंफीरियर क्वालिटी रहेगा। मतलब वो बच्चा कुचा बोलते हैं ना, मतलब लो क्वालिटी भी बोल सकते हो आप, वो क्वालिटी में क्या करता है वो डील करता है। इसलिए यहाँ पे लिखा था quality of goods are inferior. और फिफ्थ टाइप है इंटरनेट का market traders. Market traders open their shop on the market days, that is on the different place on a fixed day. Usually many village and towns have some day of the week known as the market day. On that day various retailer come and set up the temporary shop at a particular village or town. They deal in a various goods like a vegetable, pulses, fruits, toys, spices, ready-made garment, daily uh, utensils, etc. It is also called as a weekly market. अपन देखते हैं कि भाई Sunday market, Monday market, Wednesday market, Tuesday market, मतलब वो दिन पे वो प्लेस पे मार्केट होगा जहाँ पे दोनों nothing but buyer and seller come together and buying and trading of goods. But वो एक पर्टिकुलर डे पे ही होगा, वो क्या होगा, मार्केट ओपन होगा। बाकी के दिन पे जाओगे तो वहां पे कोई आपको रिटेलर दिखेंगे नहीं, वो मार्केट को बोलेंगे मार्केट ट्रेडर्स भी बोलते हैं। तो these are the types of the itinerant retailers. कौन से कौन से रिपीट कर रहे हैं कि पहला तो हॉकर्स पढ़ा अपन ने, पेडलर पढ़ा, nothing but both are same street traders. Street trader के अंदर वो बैठ के क्या करता है, गुड्स बेचता है, और हॉकर्स और पेडलर के अंदर उसको चलना पड़ता है। यस, नेक्स्ट फोर्थ है चीप जैक्स पढ़ा, और नेक्स्ट अपन ने पढ़ा मार्केट ट्रेडर। नेक्स्ट अपन पढ़ते हैं फिक्स शॉप रिटेलर। अभी पढ़ते हैं फिक्स शॉप रिटेलर के अंदर क्या है। Fix shop retailer are those retailer who do not have move from one place to another place. मतलब नाम में लिखा है फिक्स शॉप, मतलब वो रिटेलर ही है बट उसकी कोई चेंजेस होगी नहीं एक प्लेस से अनदर, मतलब वो जहाँ पे बैठा रहेगा वहाँ वही उसकी क्या होगी, फिक्स प्लेस होगी, वो चार पाँच साल तक तो एटलीस्ट वहाँ पे ही रहेगा, उसको बोलेंगे fix shop retailers. They mostly have a fix place. They can further be classified into the small scale fixed shop retailers and large scale fixed shop retailer. Small scale fixed retailer, the retailer who conduct their business operation on a small scale and deal in a variety of goods are small scale shop retailer. They offer shopping convenience to the customer as they are situated in the same locality. Example, general store, medical store, laundry, etc. Type of small scale fixed retailer में देखते हैं अपन, पहला है general store. General store retailers sell the goods which are required by the people for their day-to-day needs like food grain, shop, stationery, medicines, oil, toffees, biscuits, plastic goods, footwear, umbrella, pens, etc. These shops are generally situated near the residential area of the city or town. They provide a home delivery of goods. They have variety of goods in each item. They buy the goods from the wholesaler or buy directly from the manufacturer as well. उसको कौन सा स्टोर बोलेंगे? जनरल स्टोर, मतलब वहां पे आपको सब चीजें मिलेगी जो इंसान डे टू डे लाइफ में क्या कर रहा है, यूज कर रहा है उसके लिए। सेकेंड है, सेकेंड लिखा है second hand goods shop. This retailer purchase and sell used goods. Example, they deal in the books, furniture, TV sets, Colgates, sorry cloth, care, cars, etc. After repairing the goods and setting them in a working condition, the goods are sold to the customer. Generally, customer from a weak financial background purchase the goods from them. As the price of these goods are cheap, they lack quality, durability and guarantee. देखो नाम में लिखा है सेकंड हैंड गुड्स, मतलब वो बंदा जो सेकंड हैंड गुड्स में क्या करेगा, डील करेगा। समझ के कैसे मैंने टाइम ऐसा होता है कि टीवी थोड़ा खराब हो गया है, अगर रिपेयर करके भी चल रहा है तो वो क्या करेगा, बाय कर लेगा वो रिटेलर। उसमें थोड़ी बहुत अगर लग रहा है कि भाई कुछ चेंजेस करना है, चेंज करके थोड़ा नया करके वो क्या करेगा, बेच देगा कम भाव में। अगर जिसकी फाइनेंशियल कंडीशन कम है या तो फिर लो है, वो क्या कर लेगा, डायरेक्ट परचेस कर सकता है वो रिटेलर से। तो कहा ना कहा वो हो गया second hand goods shop. Third है authorise dealer. This retailer have a authorized dealership of a particular manufacturer goods. They deal in a goods like a TV set, washing machine, autom- uh, automobiles, music system, etc. Authorized dealer try to maximize the sale of goods because they get a good commission from the manufacturer. देखो ऑथराइज्ड डीलर मतलब अपन देखते हैं कि सोनी का अपन देखते हैं कि भाई कभी कभी शॉप में जाते हैं तो अपन बोलते हैं आप रिटेलर बोलते हैं नहीं मैं रिटेलर नहीं हूँ, मैं ऑथराइज्ड डीलर हूँ। They are the type of the nothing but retailer. But वो बोलेगा क्या, मैं क्या वो ऑथराइज डीलर, मतलब सर बोलना क्या चाहते हैं, वो बोलना ये चाहता है कि यहाँ पे अगर सपोज कि मैंने क्या लिया है, डीलरशिप लिया है किससे, सोनी से, तो मेरे यहाँ पे खाली आपको खाली सोनी की ही क्या मिलेगी, गुड्स एंड सर्विसेज मिलेगी, या तो फिर गुड्स जो भी मिलेगा, जो भी प्रोडक्ट मिलेगा यहाँ पे खाली किसका मिलेगा आपको, सोनी का मिलेगा। मतलब वो रिटेलर ने क्या लिया है, सोनी से ऑथोरिटी डायरेक्ट डीलरशिप क्या हुआ है, लिया, लेके रखा है।
Authorized dealer do not have a product of other manufacturer except for whom they are working as a authorized dealer. They promote the goods by window display, advertisement and attractive scheme. यहाँ पे क्लियरली लिखा है कि ऑथराइज्ड डीलर मतलब वही गुड्स का क्या करेगा, बाय एंड सेलिंग करेगा, जिसकी वो डीलरशिप लिया है वो अदर गुड्स की डीलरशिप करेगा नहीं, अदर गुड्स बाइंग सेलिंग करेगा नहीं। तो these are the nothing but one of the type of the retailer only. Next है speciality shop. These retailer deal in a particular line of goods. They keep a wide variety of item of the same line of the product. Example, a toy shop may keep only the toys of different type. Other example of specialty shop retailer are the sports material, ready-made dresses, leather goods, plastic goods, watches, books, etc. They offer a goods at a variety of price range. They provide a wide choice of the customer. They give the advice to the customer as they have expert knowledge about the product. देखो स्पेशलिटी गुड्स का अंदर ही, शॉप के अंदर ही नाम लिखा है स्पेशलिटी, मतलब वो रिटेलर खाली एक ही गुड्स के अंदर क्या करेगा, डील करेगा। मतलब सर क्या बोलना चाहते हो, एक ही गुड्स का मतलब, मतलब एक ही टाइप्स का वो क्या करेगा, डील करेगा, बट डिफरेंट डिफरेंट वेराइटीज के अंदर। मतलब फॉर एग्जांपल यहाँ पे एग्जांपल दिया है टॉयज का, मतलब वो खाली टॉयज की ही दुकान होगी, उसके अंदर आपको वेराइटी ऑफ टॉयज मिलेंगे, पर डील किसके अंदर करेगा, खाली टॉयज की डील करेगा, नथिंग बट स्पेशलिटी शॉप। तो these are the nothing but छोटे लेवल पे, स्मॉल लेवल पे फिक्स रिटेलर कौन कौन हो गए, जनरल स्टोर हो गया, सेकेंड हैंड गुड्स हो गया, ऑथराइज डीलर हो गया और स्पेशलिटी शॉप हो गया। अभी लार्ज स्केल पे क्या होगा देखते हैं अपन। The retailer who conduct their business operation on a large scale by investing a huge capital, selling a variety of quantity of goods are a large scale shop retailer. These retailer have a come into existence because of the urbanization. These are a fixed shop located at a different locality of the cities. Types of large scale fixed retailer आप देखते हैं, इसके रिटेल लार्ज स्केल के अंदर भी कितने कितने टाइप्स हैं। पहला ही है departmental store. So what you mean by departmental store? और डिपार्ट देखो एग्जाम में कभी कभी डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा आपको कि भाई what is the departmental store and what are the features of departmental store. तो आप बच्चे लोग कंफ्यूज मत हो जाना कि भाई आपको डायरेक्ट ऐसा पूछेगा क्वेश्चन कि what is the retailer and what are the large level of retailer, पूछ भी सके, बट अगर उनको एक ही क्वेश्चन पे फोकस करना है, एक ही पार्ट्स पे फोकस करना है, फॉर एग्जाम्पल उसको एग्जामिनर को नॉलेज जज करना है कि तुम लोग को डिपार्टमेंटल स्टोर के बारे में कुछ मालूम है कि नहीं, तो वो डायरेक्ट पूछ लेगा what is the departmental store and what are the features of department store. तो आपको उतना ही लिख के आना है। Getting my point? अगर अभी भी बोल रहा हूँ कुछ भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में डाल देना बिंदास, मैं आपका डाउट डिफिकल्टी जो भी रहेगा नेक्स्ट पार्ट के अंदर सॉल्व कर दूंगा।
Departmental store, a departmental store is a large scale retail shop having a different departmental मतलब sections under the one roof. Each section deal in the particular types of goods. All the department are organized and managed by one management. It sell a large variety of goods, that is food, toys, dresses, etc. Example Shoppers Stop का एग्जांपल यहाँ पे दे दिया इन लोग ने कि भाई वो कौन कितने में डील करता है, लार्ज क्वांटिटी में क्या करता है, डील करता है और डिफरेंट डिफरेंट सेक्शन के अंदर क्या करता है, डील करता है। अभी फीचर्स ऑफ डिपार्टमेंटल स्टोर के अंदर देखते हैं अपन, जैसे कि अपन देखते हैं ना अपने यहाँ पे मेट्रोज है, डीमार्ट है, तो these are the nothing but एक टाइप का एग्जांपल से जो है डिपार्टमेंटल स्टोर का। चलो पढ़ते हैं, एफबीबी है, तो these are the nothing but departmental store. Features of departmental store, पहला ये shopping convenience. Departmental store provide a wider range of goods and services under the one roof, मतलब एक ही जगह जाके आपको सौ टाइप की चीजें मिल सकती है। Hence provide a maximum shopping convenience. Customer can fulfill their want of goods at a different price level. Second features क्या है, centralized management. In departmental store all the department are independent but they are centrally own and manage and control. Example advertisement, accounting, recruitment of staff etcetera. All activity of department store are manage at a central level. देखो अपन देखते हैं कि भाई डिपार्टमेंट स्टोर में बहुत सारे डिपार्टमेंट है, पर बिलिंग के लिए आपको एक ही काउंटर पे जाना है। समझ में आ रहा है कि नहीं? अगर आप वहां से ग्रोसरी ले रहे हो या तो क्या फॉर एग्जांपल कपड़े ले रहे हो, भले आप एफबी में से ले रहे हो, डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट है, बट आपको बिलिंग काउंटर पे एक ही जगह जाना है। Nothing but centralise management. Third point बोलता है wide variety of goods. Department store provide a wide variety of goods of the different brand, design and colour. Fourth is specialization. Each department section deal in a separate line of product or goods with the specialized services. Example, electronic sections, kitchen ware, uh, ware section etcetera. हर एक के अंदर डिपार्टमेंट के स्टोर के अंदर अलग अलग सेक्शंस होगा, इलेक्ट्रॉनिक का अलग से होगा, क्लोथिस का अलग से होगा, ग्रोसरीज का अलग से होगा, सब डिपार्टमेंट का अलग अलग क्या होगा, स्टोर होगा और वहां पे आपको स्पेशल स्पेशल गुड्स भी मिलेगा। नेक्स्ट है सेंट्रल लोकेशन। ऑफकोर्स ये मेजोरिटी जहाँ पे बहुत सारी पब्लिक रेसिडेंट रहती है वहाँ पे वो एक सेंट्रल लोकेशन पे क्या करती है, ओपन होती है कि उनको भी मालूम है कि भाई अगर आपको चलना है मार्केट के अंदर तो आपको सेंट्रल लोकेशन को क्या करना पड़ेगा, चूज करना पड़ेगा। Department store prefer a central place of the city so the location become easy for a customer to access. Next है कैपिटल तो ज़्यादा ही चाहिए, अगर इतना बड़ा आप स्टोर खोल रहे हो तो ह्यूज कैपिटल की रिक्वायरमेंट होगी आपको। Department store required a large capital investment. This capital is required for a spacious place, storing of variety of good, salary to staff, advertisement, electricity etcetera. और लास्ट दिया इन लोग ने नो क्रेडिट फैसिलिटी। आप जाते हो मॉल के अंदर आपको कोई क्रेडिट फैसिलिटी मिलती नहीं है, आपको या तो कैश या तो कार्ड से क्या करना पड़ेगा, पेमेंट तो करना पड़ेगा। Department store works on a cash basis only और they can accept the credit card but does not offer the credit facility. अपन देखते हैं कि अपने नियर बाय छोटे छोटे रिटेलर है, आपको क्रेडिट देते हैं। देखो these are the also one of the type of the retailer, but ये लार्ज स्केल पे आते हैं इसलिए आपको क्रेडिट नहीं मिलता है। छोटे छोटे लेवल पे जो रहते हैं, अपने नियर बाई जो रहते हैं, उसको मालूम है कि ये बंदा यहाँ पे रहता है, सेम बिल्डिंग में रहता है, इसलिए उन लोग क्या देते हैं, क्रेडिट देते हैं। यहाँ पे तो कोई पर्सनली पहचानता ही नहीं है अपने को कि भाई तू कौन है, बायर है कौन है, बायर कौन है, सेलर कौन है, तो यहाँ पे आपको क्रेडिट फैसिलिटी मिलेगी नहीं। तो these are the nothing but क्या हो गए, features of the departmental store. Second है लार्ज स्केल के अंदर सुपर मार्केट शॉप। देखते हैं अभी ये क्या है। Supermarket is a large retailer organization which mainly sell wide variety of goods and grocery item on the basis of the sales services. Nothing but ये भी indirectly malls की बात कर रहा है। Supermarket is a large retailing shop where the goods are kept open rack. Buyers have to select the product, place them in a trolley or box, bring them near the gate where the clerk prepare the bill on the counter for the goods selected. The buyer can pay the bill and takes the delivery of goods. अभी देखते हैं फीचर्स क्या है सुपरमार्केट शॉप का। पहला तो है लोकेशन, ये भी एक प्राइम लोकेशन पे ही रहता है जहाँ पे ज़्यादा पब्लिक रहती है वहाँ पे। Supermarket are generally situated at a central location of the city where there is a population concentration. Second, next second है टाइप्स ऑफ गुड्स, बहुत वेराइटी ऑफ टाइप में क्या करता है, डील करता है। In supermarket goods of day to day requirement are sold, example food grain, tin goods, bakery product, grocery, stationery etcetera. At a time goods which are not available with the small retailer are available in a supermarket. Third है सेल्फ सर्विसेज। अपन मॉल में जाते हैं, अगर आपको ब्रेड चाहिए या तो कोई फ्रूट्स चाहिए, वेजिटेबल चाहिए, वहाँ पे आपको आपके हिसाब से क्या करना है, सर्विस लेना है। आप अपनी ट्रॉली में आपको आपके हिसाब से डालना है, नथिंग बट सेल्फ सर्विस करना है। Supermarket operator on self service style, there are no salesman around in the shop. The customer can select the goods from the information printed on the product. Next है reasonable prices of course. As compare to बात करूँ तो आपको एक बिस्किट के पीछे एक रुपये का, दो रुपये का क्या होता है, फायदा मिलता है। नथिंग बट आपको रीजनेबल प्राइस में क्या मिलता है, गुड्स मिलते हैं वहाँ पे। As a supermarket buy the goods on a large scale, they passes on the benefit of to the customer by selling the goods at a reasonable price. Next है कैपिटल। मैंने तुमको जस्ट बोला आपको लार्ज स्केल पे खोलना है बिजनेस तो आपको कैपिटल की रिक्वायरमेंट भी क्या होगी, लार्ज मतलब ह्यूज होगी। Supermarket shop required a large capital. It is establish by the cooperative society and private limited company such as a Reliance. देखो यहाँ पे एग्जांपल दिया है, रिलायंस फ्रेश, टाटा ग्रुप, ग्राहक पेत एटेक्स्ट्रा। सिक्स है कैश सेल। सेम आपको मॉल के अंदर कोई फैसिलिटी नहीं मिलेगी क्रेडिट का, आपको हमेशा कैश लेके जाना है या तो फिर क्रेडिट कार्ड या तो डेबिट कार्ड लेके जाना है। आप कोई उम्मीद मत रखना कि मुझे उधार मिलेगा वहाँ पे। Goods are sold only on a cash basis, no credit card, sorry no credit facility are given to the customer. Some scheme are introduce such as a cashback scheme, loyalty programme etcetera to increase the cash sale. अपन देखते हैं मॉल के अंदर कभी कभी डिस्काउंट देते हैं, या तो फिर अपने अपन देखते हैं फ्यूचर पे के अंदर, जैसे कि फ्यूचर पे के अंदर, एफबीपी के अंदर फ्यूचर पे में आपको हर महीने कभी कभी उन लोग क्या लेते हैं, सौ रुपया दे देते हैं। नथिंग बट उन लोग क्या एक स्ट्रेटेजी के कस्टमर को क्या करें, अट्रैक्ट करें। नथिंग बट वो कस्टमर को अपने जगह पे लेके आए कि कहाँ ना कहाँ कस्टमर हम लोग के प्लेस पे आए और सौ के बदले हजार रुपये का क्या करें, गुड्स परचेस करें। कहाँ ना कहाँ वो सौ रुपये आपको दे रहे हैं और नाइन हंड्रेड उन लोग क्या कर रहे हैं, कमा रहे हैं। That is nothing but these are the market strategy जो उन लोग फॉलो करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है अट्रैक्टिव पैकिंग। ऑफकोर्स उन लोग पैकिंग भी कभी कभी अपन पैकिंग से ही अट्रैक्ट हो जाते हैं। कभी कभी देखते हैं कि भाई उसके अंदर कुछ होता नहीं है, बट क्या होता है, पैकिंग ही इतना अच्छा है कि कस्टमर क्या हो जाता है, अट्रैक्ट होकर वो क्या कर लेता है, बाय कर लेता है, ठीक है। Packing play a important role in selling the production in the supermarket. Goods are daily, uh, duly packed by giving the detail of the quality, quantity, weight, price, content, etc. Next है impulsive buying. Customer get induced to buy the unwanted item just because of the attractive packing and sell the promotion scheme. The customer become a impulsive buyer. मतलब कभी-कभी खाली उसका पैकिंग देख के ही आपको क्या करना है, बाई नहीं करना है, आपको उसके मटेरियल्स को, उसके इंग्रेडिएंट्स को क्या करना है, ध्यान में रखना है। तो ये सब चीजें ध्यान में रखना है। Nothing but these are the features of the supermarket shop. Next है आपका चेन स्टोर। अभी क्या है chain store? Chain store are retail store owned by the single organization. Chain store is a network of the number of branches situated at different location or cities in the city or in a different part of the country. They are owned, managed and controlled by its head office. The appearance is the same in the internal or external display. Example, the furniture, the name board, the staff uniform are the same in color and design. चलो अभी देखते हैं फीचर्स ऑफ चेन स्टोर का। Low and uniform price. Due to the centralizing buying from the head office, price are less, low operational expenses and low cost of the goods lead to the low price of the commodities. The uniformity in the price in all chain of store. अपन देखते हैं कि अपन रिलायंस के कोई भी स्टोर के अंदर चले जाओ, आपको वो प्रोडक्ट का सेम प्राइस होगा, वो क्लोथ का सेम प्राइस मिलेगा। मतलब उन लोग एक ही फॉर्मेलिटी क्या करते हैं, फॉलो करते हैं। उन लोग अपन देखते हैं कि ऑफिस भी देखे तो सेम कलर की होती है, नथिंग बट वो लोग यूनिफॉर्मिटी क्या करना है, मेंटेन करके रखते हैं। नेक्स्ट है यूनिफॉर्मिटी। मैंने जस्ट अभी तुम लोग को बोला, every chain store have a same style of external और internal layout with the same interior colour and display etcetera. Hence the customer can easily identify the chain store. Upon FBB में जाते हैं, अपन को मालूम गिर जाता है कि भाई उसका कलर्स देख के मालूम, ऑरेंज कलर देख के मालूम ये एफबीबी है। नथिंग बट उन लोग का एक ब्रांड होता है कि भाई उसके मार उसके लिए कस्टमर क्या करता है, अट्रैक्ट होता है कि भाई यही ब्रांड है, मेरे को मालूम, आंख बंद से भरोसा, भरोसा कर सकते हैं कि भाई हाँ मैं जो जगह पे आया हूँ सही जगह पे आया हूँ। नथिंग बट उन लोग क्या करते हैं, कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए ही ये यूनिफॉर्मिटी रखते हैं कि भाई कस्टमर ईजिली हम लोग को क्या कर पाए, आइडेंटिटी कर पाए। नेक्स्ट है limited range of goods. Chain store sell the limited range of goods product by a particular manufacturer. Manufacturer open the chain store by the themselves or through a distribution. Example, Bata shop sell the footwear manufactured by the Bata Shoes Company Limited only. Of course, Bata खाली क्या करता है, शूज के अंदर ही क्या कर रहा है, डील करता है। तो आपको नाम पे ही मालूम की जाए बाटा, तो अपन के मुंह में आ जाता है कि भाई ये फुटवेयर का क्या करता है, डील करता है। नथिंग और सबका अपना अपना क्या होता है, ब्रांड्स होता है और सबका अपना अपना एक स्पेशलिटी होती है। नेक्स्ट है fourth, large investment. Of course ये भी एक one of the type of large retailer, तो आपको यहाँ पे भी कैपिटल की जरूरत भी क्या होगी, ज्यादा होगी। Chain store require a large financial investment, large number of the branches have to be manage in the term of the salary, staff, advertisement, decoration and extra, so there is need to large investment. Fifth है distribution through a branches. Of course chain store purchase in a large scale from the producer and then distribute them throughout the branches. वो मैन्युफैक्चरर से लार्ज क्वांटिटी में बाय कर लेगा और जहाँ जहाँ अपनी ब्रांचेस होगी वहाँ वहाँ अपने गुड्स क्या पहुँचाए, टाइमली पहुँचाते रहेगा। नेक्स्ट है, कभी कभी ऐसा होता भी है कि भाई एक ब्रांच में अगर सपोज कोई गुड्स नहीं है तो दूसरे ब्रांच में अगर ओवर स्टॉक पड़ा है या तो फिर ज़्यादा गुड्स पड़ा है तो उन लोग क्या करते हैं, ट्रांसफर कर देते थे दूसरी ब्रांच के अंदर। नेक्स्ट है कैश सेल। मैंने तुम लोग को पहले बोला यहाँ पे कोई क्रेडिट मिलेगा नहीं। Chain store sell their goods on a cash basis only. Cash sale avoid the problem of bad debits. और सेवेंथ है quality of goods. The chain store sell standardized and branded goods. The quality of goods is assured to the customer in chain store. क्योंकि ये लोग एक पर्टिकुलर डील गुड्स के अंदर ही डील करते हैं, मतलब एवरी गुड्स के अंदर डील नहीं करने आते हैं, इसलिए उन लोग को मालूम है कि अगर अपने को एक ही दो गुड्स में डील करना है तो अपने को क्वालिटी अच्छा रखना पड़ेगा, वरना अपना धंधा बंद हो जाएगा। तो ये नथिंग बट क्या हो जाएगा, features of the chain store. देखो इसके अंदर क्या है कि भाई बहुत सारे वेराइटी ऑफ गुड्स मिलेंगे अपन आपको एक ही प्राइस में मिलेगा। जैसे कि अपन देखते हैं ना कि कोई शॉप के अंदर अपन जाते हैं कि 49 का कोई भी ले लो 49, कोई भी चीज़ ले लो 99, कोई भी चीज़ ले लो 149, nothing but one stock, one price shop. The shop where the price of the all the product और goods are same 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 is known as a one price shop. This shop sells a large variety of goods of the daily use at a low price. The product irrespective of their size, quality are sold at a one common uniform price. The price are fixed in advance. Goods like gift articles, watches, shampoos, hair product, household articles, crockery etc. Example दे दिया है 49, 99, 199. ठीक है, चलो फीचर्स देख लेते हैं इसका फटाफट कि what are the features of the one price shop का। पहला है ये, पहला ही क्या, यूनिफॉर्म प्राइस, मतलब एक ही प्राइस होगा। ठीक है, all the goods whether big or small in a size are sold goods at a one standard fixed price. There is no scope of bargaining. Second है low price, usually price of the goods is reasonable and low.
थर्ड है variety of goods. This shop usually deal in a variety of small size goods. There is a wide scope of choice of goods. Example stationery, toys, fun games, play card, cosmetic etcetera. मतलब यहाँ पे आपको वेराइटीज मिलेगी बहुत ज़्यादा, बट प्राइस तो एक ही होगा। और फोर्थ है लोकेशन। ऑफकोर्स ये नियर द रेलवे स्टेशन या तो बस स्टॉप के वहाँ पे जहाँ पे पब्लिक क्राउड ज़्यादा होगा वहाँ पे उन लोग क्या करते हैं, ओपन करते हैं ये प्लेस को, ये शॉप को। These shop are located in a busy centre of the city such as the busy traded street near the railway station, bus stop etcetera. Sometimes this shop is temporarily setup in a fair and exhibition के उधर भी क्या होता है, ओपन होता है। फिफ्थ है कैश सेल। ऑफकोर्स यहाँ पे आपको कैश ही देना पड़ेगा, आपको कोई क्रेडिट मिलेगा नहीं। In this shop goods are sold on a cash basis only, no credit facility is given to the customer and so there is no risk of bad debts. यहाँ पे बैड डेब्ट्स का मतलब होता है लॉस, ठीक है, जो बच्चे लोग को नहीं मालूम है यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ। और लास्ट है लेस कैपिटल। यहाँ पे इतना कैपिटल की जरूरत नहीं है, छोटा सा कैपिटल भी होगा तो भी आप क्या कर सकते हो, इन्वेस्ट कर सकते हो और अपना बिजनेस रन कर सकते हो as a one price shop. Due to the small goods this store required a less amount of the capital. तो these are the features of the one price shop. नाम में ही मालूम किया जाता है कि कौन से टाइप की शॉप है, यहाँ पे एक ही भाव होगा, कौन सा भी गुड्स बाय करो। और लास्ट है इसके अंदर, लार्ज स्केल के अंदर जो है mall. A mall is a large enclosed shopping complex containing a various stores, businesses and restaurant. A modern shopping mall is an American term in which the one or more buildings form a complex. It is a modern type of shop which enable the customer to buy the different product from one unit to another unit of a mall. From the later 20th century, entertainment venues such as a movie theater and restaurant began to be included. Nowadays, the popularity of malls is increasing because of the variety of things available in one place. Example दिया है इन्होंने Phoenix Malls and Inorbit Mall. There is a thin line of the difference between various retailer shop such as a departmental store, chain store and mall etc. तो these are the nothing but आप बोल सकते हो रिटेलर के पार्ट्स जो लार्ज स्केल के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला पार्ट्स मैं क्या कर रहा हूँ, वाइंडिंग अप कर रहा हूँ। अभी जो अपन पढ़ेंगे नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर जो पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे अपन, पढ़ेंगे इंटरनेशनल जो वाला इंटरनेशनल ट्रेड जो पेंडिंग है वो वाला पढ़ेंगे और चैप्टर्स को वाइंडिंग अप की तरफ लेके जाएंगे। देखो ये वाले चैप्टर्स के अंदर क्या क्या पढ़ा वाला है, ये वाले पार्ट्स के अंदर रिपीट करते हैं once again. Types of retailer पढ़ा, उसके अंदर Itinerant Retailer पढ़ा, एक पांच पार्ट पढ़ा, और उसके बाद अपन ने फिक्स शॉप रिटेलर के अंदर क्या क्या पढ़ा कि स्मॉल लेवल पे कौन सा फिक्स शॉप रिटेलर है और लार्ज लेवल पे कौन से फिक्स रिटेलर है। तो यहाँ पे ये पार्ट्स में क्या कर रहा हूँ, वाइंडिंग अप कर रहा हूँ। नेक्स्ट पार्ट के लिए प्लीज़ अपडेट रहना। जिन बच्चों ने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, और जिन्होंने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है मेरा ये पार्ट, ये चैप्टर्स का सेकंड चैप्टर का फर्स्ट पार्ट की लिंक ऑलरेडी मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया है, वहाँ से आप रिफर कर सकता हो, बाद में ही सेकंड पार्ट देख के।
देखो ऑलरेडी फर्स्ट चैप्टर में बहुत लास्ट मंथ में लेके आया था, जिन्होंने मेरा फर्स्ट चैप्टर भी नहीं देखा जो कॉमर्स और बिजनेस वाला है, वो भी डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मैंने ऑलरेडी दे दिया है, वहाँ से आप मेरा फर्स्ट चैप्टर्स का दो या तीन मैंने पार्ट्स बनाए थे, मेरे को रिमेंबर नहीं, याद नहीं है, बट वो भी आप क्या कर सकते हो वहाँ से रिफर कर सकते हो। Till time thank you so much.